Hello guys, welcome back to my YouTube channel unlimited knowledge. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कुछ ऐसे emergency इंजेक्शनों के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज किए जाते हैं और जो कि हर समय emergency में यूज किए जाते हैं। तो एक एक करके सारे इंजेक्शनों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और उनके बारे में थोड़ा डिटेल भी जाएंगे। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे ऐसी ही नोटिफिकेशन हमेशा आपको वीडियो की मिलती रहे। तो let's begin this video. तो गाइस चलते हैं फर्स्ट इंजेक्शन पर। तो गाइस हमारा फर्स्ट इंजेक्शन आ जाता है इंजेक्शन रेंटेक, जो कि बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। पेट में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो जैसे हमारे पेट में जो पेट पेन एब्डोमिनल होता है, मतलब पेट में दर्द होता है या कोई एसिडिटी हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा यूज किए जाने वाले इंजेक्शन है रेंटेक, जिसमें हमें यहाँ पर रेनिटिडाइन जो साल्ट है वो मिल जाता है। तो गाइस अब इसकी बात कर लेते हैं तो इसमें कितनी क्वांटिटी होती है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये फिफ्टी एम जी का इंजेक्शन आता है, टू एम एल का इंजेक्शन आता है, जो कि हमें डिजॉल्व करके देना होता है पेशेंट को। और गाइस इसकी यूजेज की बात कर लेते हैं तो हम फर्स्ट यूज है इसका गैस्ट्रिक एसिडिटी। जैसे हमारे कोई भी स्टोमक में एसिडिटी हो जाती है, एसिड का फॉर्मेशन ज़्यादा हो जाता है, तो इसको कम करने के लिए इसका यूज किया जाता है, जिससे कि हमें वन फील होता है, जलन फील होती है बहुत ज़्यादा, और पेट में उल्टी का भी मन करने लग जाता है और बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होता है, तो इसके लिए इसका यूज किया जाता है। तो अब बात करते हैं सेकंड यूज की। तो इसका यूज सेकंड यूज है इनडाइजेशन। जैसे हमारे बॉडी में किसी चीज़ का कोई भी हमने खाना खाया उसका डाइजेशन नहीं हो पा रहा अच्छी तरह से, वो पच नहीं पा रहा है, तो उसके लिए भी इसका यूज किया जाता है। हार्ट बर्न, जैसे कोई जलन हो रही है, क्योंकि एसिड का फॉर्मेशन होगा और वो हमारे एसिड है जो ज़्यादा मात्रा में हो जाएगा तो वो हमारी जो स्प्लिंटर है, जो कार्डियक स्प्लिंटर जो कि स्टमक के ऊपर होते हैं, तो उन उसको पार करके इसोफेगस में पहुंच जाएगा, जिससे कि वहाँ पर बर्निंग सेंसेशन आएंगे, जिससे बहुत ज़्यादा जलन होगी। तो इसके लिए भी रेंटेक का यूज किया जाता है। और पेप्टिक अल्सर के समय, जैसे हमारे स्टोमक में पेप्टिकल स्टोमक में अल्सर हो जाते हैं या फिर ड्यूडेनियम जेजुनम में अल्सर हो जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो इसमें भी इसका बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। तो गाइस अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट इंजेक्शन पर। तो गाइस हमारा नेक्स्ट इंजेक्शन है इंजेक्शन एट्रोपिन, जो कि बहुत ज़्यादा emergency कंडीशन में यूज़ किया जाता है, जो कि हार्ट वाले पेशेंट में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जो emergency में पेशेंट आता है कि किसी का हार्ट फेलियर है, हार्ट अटैक आया है या कुछ भी कंडीशन है सीरियस वाली, तो उसमें इसका यूज़ किया जाता है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि इसके यूजेज क्या है और इसमें कौन सा जो कि साल्ट पाया जाता है। तो गाइस इसके साल्ट की बात करते हैं तो इसमें एट्रोपाइन सल्फेट साल्ट है, वो पाया जाता है, जो कि ट्रॉफिन, एट्रोपिन बहुत सारे नामों से आपको कहीं भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। और इसके यूज की बात की जाए तो ये I am भी यूज़ किया जाता है, लेकिन ये emergency injection है तो ज़्यादातर इसका यूज ओनली आई बी किया जाता है, क्योंकि आई बी जल्दी से हमारी बॉडी में डिजॉल्व हो जाता है और अपना फंक्शन जल्दी से दिखा पाता है। इसलिए ज़्यादातर जो भी इंजेक्शन emergency injections होते हैं उनको यूज आई बी ही किया जाता है, यानी इंट्रावीनस ही यूज किया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं कि इसका यूज क्या है। तो गाइस सबसे पहले इसके यूज किया जाता है, सबसे ज़्यादा यूज इसका किया जाता है ब्रेडिकार्डिया में, जिसमें हमारी हार्ट हार्ट रेट है जो कि बहुत ज़्यादा लो चली जाती है। तो गाइस हमारी हार्ट रेट होती है सिक्सटी टू हंड्रेड। तो गाइस अगर हमारी हार्ट रेट है वो सिक्सटी से लो चली गई, लेस देन सिक्सटी, तो इसके लिए इसका यूज किया जाता है। और यह बहुत emergency injection है जो कि हार्ट बहुत मतलब हार्ट की पंपिंग बहुत ज़्यादा रुक जाती है, हार्ट बीट बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तो इसको बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है। और सेकंड यूज की बात की जाए तो इसका यूज डिक्रीज म्यूकस सिक्रेशन, जैसे हमारी बॉडी में म्यूकस का सिक्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसको डिक्रीज करने में भी इसका यूज किया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं हमारे थर्ड इंजेक्शन की को। तो गाइस हमारा थर्ड इंजेक्शन आ जाता है इंजेक्शन पेंटासिड, जो कि जो रेंटेक इंजेक्शन है जिसके बारे में अभी हमने बात की उसके जैसा ही ये इंजेक्शन है। तो अब बात करते हैं इसके में कौन सा साल्ट पाया जाता है, कौन सा यूज होता है, कैसे यूज होता है और किसमें यूज होता है। तो गाइस बात की जाए इसके साल्ट की तो इसमें पेंटापेराजोल साल्ट पाया जाता है। तो गाइस पेंटासिड ऐसे इसका नाम की बात की जाए तो यह वैसे फोर्टी एम जी का इंजेक्शन आता है, जो कि हर समय आपको यही फोर्टी एम जी में मिलता है। इसके नाम चेंज हो सकते हैं, जैसे पेंटॉप, पेंटासिड, पे, पेन आदि बहुत सारे नाम आते हैं, तो उनके नाम से आपको ऐसे ये कहीं भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। फोर्टी एम जी का ये इंजेक्शन आता है, जिसे भी हमें डिजोल्व करना होता है, डिजोल्व का सॉल्यूशन आता है एक ऐसी ही डिब्बी में, प्लास्टिक का कंटेनर में टेन एम एल का जो डिजोल्व का सॉल्यूशन आता है उसको इसमें डाल के डिजोल्व करके फिर इसको सिरिंज में भर के पेशेंट में एडमिनिस्टर करवाना होता है। यह भी आईवी यूज किया जाता है, क्योंकि मैंने बोला कि जो emergency injection होते हैं वो आईवी ही दिए जाते हैं। और ज़्यादातर जो पेन एब्डोमिनल वाले इंजेक्शन होते हैं जैसे हमारे और वॉमिटिंग नोजिया वाले हैं, तो ज़्यादातर वो आईवी यूज किए जाते हैं, क्योंकि इसमें अगर किसी को वॉमिटिंग हो रही है तो अगर वो मतलब माउथ से लेगा कोई भी मेडिसिन या फिर टैबलेट वगैरह तो उसको बाहर निकलने के वॉमिटिंग के साथ चांस होते हैं। तो इसके लिए ज़्यादातर जो भी पेट वाली दवाइयाँ होती है वो आईवी दी जाती है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं पेंटासिड के बारे में कि पेंटासिड का यूज किसमें होता है। तो पेंटासिड का यूज भी गाइस देख सकते हैं यहाँ पर गैस्ट्रिक एसिडिटी, जैसे एसिड का फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो जा रहा है हमारे स्टमक में, तो उसको कम करने के लिए इसका यूज किया जाता है।
और सेकंड यूज की बात की जाए तो वही इनडाइजेशन, जैसे हमारी बॉडी में कोई भी हमने फूड खाया तो उसका डाइजेशन नहीं हो पा रहा अच्छी प्रकार से, तो उसको डाइजेशन को मेंटेन करने के लिए, अच्छा बनाने के लिए इसका पेंटासिड का यूज किया जाता है, जिसमें पेंटापेराजोल साल्ट पाया जाता है। और पेप्टिक अल्सर, जैसे कि अभी भी बताया मैंने कि स्टोमक में हमारे में और ड्यूडेनियम, जेजुनम, स्मॉल इंटेस्टाइन में मतलब कहीं भी अल्सर हो जाते हैं, मतलब छाले हो जाते हैं, तो उनको रोकने के लिए, उनको ट्रीट करने के लिए पेंटासिड का यूज किया जाता है। और एसिड रिफ्लेक्स, जो भी वही बात है, जैसे कि अभी मैंने बताया कि एसिड का फॉर्मेशन ज़्यादा हो जाएगा तो एसिड मतलब हमारे जो कार्डियक स्प्लिंटर है, जो कि एक बाल जैसी संरचना होती है स्टोमक के ऊपर, जो इस जो इसोफेगस होता है उससे जो फूड को अंदर लेती है और वो क्लोज हो जाती है। लेकिन जब एसिड का फॉर्मेशन ज़्यादा हो जाता है तो वो वाल खुल जाते हैं और जो हमारा एसिड है वो कि इसोफेगस में पहुंच जाता है, जिससे ही इसोफेगस में बहुत ज़्यादा जलन होती है और इसे एसिड रिफ्लेक्स कहते हैं, जो कि एसिड वापस अपने मतलब मुंह की तरफ जाने लगता है और वॉमिटिंग का मन करता है, जी मचलाता है, वही नोजिया वाली कंडीशन हो जाती है। तो अब गाइस बात करते हैं हम और फोर्थ नंबर के इंजेक्शन पर। तो हमारा फोर्थ नंबर इंजेक्शन आ जाता है इंजेक्शन एमसेट, जो कि हम तब से बात कर रहे हैं कि वॉमिटिंग, नोजिया वगैरह। तो गाइस इसका साल्ट की बात कर लिया जाए तो इसमें एमसेट यानी ऑनडेन स्टेरोन साल्ट पाया जाता है, जो कि यहाँ पर तो अभी लिखा हुआ नहीं है, बट ऑनडेन सेट्रॉन इसमें साल्ट है जो कि पाया जाता है। ये फोर एम एल का इंजेक्शन आता है, जिसमें एट एम जी इसका जो वो डोज होता है। तो गाइस इसके बात की जाए यूज की, तो इसका यूज आई भी किया जाता है। I am बहुत कम कंडीशन में इसका यूज किया जाता है, ज़्यादातर इसका यूज ओनली आई भी किया जाता है। तो बात की जाए इसके यूज की, तो गाइस इसका यूज ज़्यादातर वोमिटिंग, जैसे हमें बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हो रही है तो उसमें इसका यूज किया जाता है, डायरेक्ट ही इंट्रावीनस में एडमिनिस्टर करवा देते हैं। और नोजिया में भी इसका यूज किया जाता है, जिसमें हमारे बहुत ज़्यादा उल्टी का मन होता है लेकिन उल्टी नहीं होती है, जी मचलाता है अपना, तो उसमें इसका यूज किया जाता है। तो गाइस अब चलते हैं हम फिफ्थ नंबर के इंजेक्शन पर। तो हमारा फिफ्थ नंबर इंजेक्शन है इंजेक्शन ड्रोटिन, जो कि बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है पेन अब्डोमिनल में। हमारे पेट में कहीं भी दर्द होता है तो सबसे पहले इंजेक्शन दिए जाने वाले इंजेक्शन है ड्रोटिन इंजेक्शन। तो गाइस पहले इसके साल्ट की बात कर लेते हैं, इसके डोज की बात कर लेते हैं, कहाँ दिया जाता है, कौन सा एडमिनिस्ट्रेशन रूट है, इसकी बात करके इसका यूज की बात करेंगे। तो गाइस इसका जो साल्ट की बात की जाए तो इसमें ड्रोटावरिन हाइड्रोक्लोराइड साल्ट पाया जाता है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसका देख सकते हो नाम ड्रोटिन और बहुत सारे नामों से भी आपको यहाँ पर मिल सकता है, लेकिन इसका साल्ट कभी भी चेंज नहीं होता है। कोई भी इंजेक्शन का साल्ट आपको जो है वो ही रहता है, इसका नाम जो ब्रांड नेम है वो चेंज कर सकते हैं कंपनी, जैसे कि अलग-अलग कंपनी अलग-अलग नामों से बनाती है तो वो अपने हिसाब से अपना ब्रांड नेम चूज़ कर सकती है, लेकिन इसका जो सल्ट है वो कोई भी चूज़ नहीं कर सकता। ओनली जो साइंस की तरफ से जो एक बार हो जाता है, मतलब चूज किया गया है जो साल्ट नाम वो ही रहता है। अब गाइस इसके बात कर ली जाए डोज की, तो ये टू एम एल का आता है, जो कि आई वी जो आई वी दिया जाता है, क्योंकि ज़्यादातर मैं बोल रहा हूँ नहीं इंजेक्शन होते हैं वो आई वी दिए जाते हैं। तो गाइस अब बात कर ली जाए इसके यूज की, तो गाइस यूज सबसे पहले बता दूं मैं आपको, इसका यूज पेन एब्डोमिनल में किया जाता है। जैसे हमारे पेट में मतलब कोई भी एरिया में पेन होता है, बहुत ज़्यादा सीरियस वाला पेन होता है, तो इसमें इसका यूज किया जाता है। और वैसे भी आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ पता भी रखा है, जैसे मसल्स स्पाज्म, जैसे हमारी कोई भी पेट की मसल्स है या इंटेस्टाइन वगैरह स्पाज्म हो जाती है, अकड़ जाती है, ऐंठन हो जाती है, तो उनको सही करने में, जैसे कि दर्द होगा, मैं पेन बोल रहा हूँ, पेन की पेन में यूज़ किया जाता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। Kidney stone, gall bladder stone, तो ये सारे पेट के ही पार्ट है, तो उसमें सारे का यूज किया जाता है। और कुछ कंडीशन होती है जिसमें हेडेक में इसका यूज किया जाता है। तो हेडेक में हर समय इसका यूज नहीं किया जाता, लेकिन कुछ कुछ कंडीशन होती है जो कि डॉक्टर डिसाइड करता है, तो उसमें ही ड्रोटिन का हेडेक के लिए यूज किया जाता है। अब बस चलते हैं हमारे सिक्स नंबर इंजेक्शन पर। जो हमारे सिक्स नंबर इंजेक्शन है वो है पोटेशियम क्लोराइड, जिसे के सी एल के नाम से भी जानते हैं। ज़्यादातर डॉक्टर इसको ओनली के सी एल के नाम से ही लिखते हैं, जिसकी शॉर्ट फॉर्म में calcium chloride, sorry potassium chloride. इसको साल्ट की बात किया जाए तो इसमें पोटेशियम क्लोराइड ही साल्ट पाया जाता है और जो भी आईवी ही यूज किया जाता है। तो गाइस अब इसके यूज की बात की जाए तो इसका यूज किस में किया जाता है, तो गाइस इसका यूज किया जाता है हाइपोकैलेमिया, जिसमें हमारी जो पोटेशियम का मात्रा है बॉडी में बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा लो चली जाती है, जिससे हमें हमारी बॉडी में वीकनेस आ जाती है, बहुत तेज़ वाली, बहुत ख़तरनाक वाली वीकनेस आ जाती है, तो इसमें इसका यूज किया जाता है। <clears throat> तो यहाँ पर देख भी सकते हो गाइस, मैंने यहाँ पर लिख रखा है हाइपोकैलेमिया, जिसमें पोटेशियम का मात्रा है बॉडी में बहुत ज़्यादा लो चला जाता है। और सेकंड है वीकनेस, जिसमें वीकनेस फैटिग महसूस होती है, हमें फील होती है बहुत ज़्यादा बॉडी में, तो इसमें इसका यूज किया जाता है। टेस्ट किए जाते हैं, उसमें चेक किया जाता है कि पोटेशियम क्लोराइड जिसका वैल्यू कितनी आ रही है हमारी टेस्ट में, तो उसके हिसाब से इसको डिसाइड करते हैं कि कितने मात्रा में देना है और कब देना है, ऐसे डिसाइड इंजेक्शन किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा। तो अब बात करते हैं हम नेक्स्ट इंजेक्शन जो है सेवन्थ नंबर इंजेक्शन, वो है डेक्सोना। तो गाइस अब डेक्सोना की बात कर लेते हैं, तो इसमें डेक्सामेथासोन सोडियम जो सल्ट फास्फेट सल्ट है वो पाया जाता है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हो, यहाँ पर मेंशन भी है। और ये डेक्सोना वगैरह बहुत सारे नामों से भी आपको मिल सकता है। जैसे मैंने बताया कि सल्ट नेम कभी चेंज नहीं होता, लेकिन ब्रांड नेम है वो चेंज हो सकता है। तो यहाँ पर डेक्सामेथासोन सोडियम फास्फेट जो सल्ट है उस नाम से आपको कहीं भी ऑल इंडिया ऑल वर्ल्ड सब जगह आपको मिल जाएगा। तो वह इस बात कर जाते हैं इसकी डोज की, तो इसमें देख सकते हो गाइस, यहाँ पर पहले तो ये छोटी वैल्यू से बात करते हैं तो फोर एम जी आता है एक एम एल में, मतलब एक एम एल इंजेक्शन में फोर एम जी आता है इसमें। तो अब हमारे पास ज़्यादातर यूज किया जाता है फाइव एम एल वाला, तो जिसमें ten sorry twenty M G dose हो जाती है इस इंजेक्शन की। तो गाइस अब इसकी यूजेज की बात कर लेते हैं। तो ये भी आई वी वैसे तो आई we use किया जाता है। अब इसके यूजेज की बात की जाए तो किसमें यूज किया जाता है, तो गाइस यह यूज किया जाता है बहुत ज़्यादा सीवियर प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन, जिसमें बॉडी में बहुत ख़तरनाक किसी चीज़ से एलर्जी हो जाती है, जैसे कि लोगों को होती है किसी को खाने से, किसी को गेहूँ से, किसी को मिट्टी से, ऐसे बहुत सारी एलर्जीज होती है, तो बहुत सीरियस वाली एलर्जी हो जाती है, तो इसका यूज किया जाता है। वैसे नॉर्मल एलर्जी में तो हम एविल जो कि फ्रेनोमाइन इंजेक्शन आता है उसका यूज कर लेते हैं, लेकिन जब सीवियर वाली इंजेक्शन वो सॉरी जब सीवियर वाली एलर्जी हो जाती है बॉडी में किसी भी प्रकार की, तो उसमें डेक्सोन इंजेक्शन का यूज किया जाता है। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर मैंने लिखा है कि सीवियर एलर्जिक रिएक्शन, जो बॉडी में बहुत ज़्यादा एलर्जी हो जाती है, रिएक्शन हो जाती है, तो उसमें इसका यूज किया जाता है। सेकंड बात करते हैं तो सी ओ पी डी, जैसे कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्शन पल्मोनरी डिजीज़, जैसे हमारी जो पल्मोनरी आर्टरीज होती है उनमें कोई भी डिजीज़ हो जाती है, ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है, तो उसमें इसका यूज किया जाता है। अब बात करते हैं तो थर्ड नंबर जो यूज है वो है ऑटोइम्यून कंडीशन, जिसमें हमारी बॉडी में ऑटोइम्यूनिटी पैदा हो जाती है, जिससे हमारी बॉडी की सेल खुद की ही सेल को दुश्मन मानकर, एंटीजन मानकर उनको डैमेज करने लगती है, तो इसमें इसका यूज किया जाता है, वही एलर्जी वाली बात हो जाती है। तो अब बात करते हैं हम अपने सेवन्थ इंजेक्शन की, वो है डायनापार। तो इसके बात की जाती है, इसका यूजेज की बात करेंगे, इसके डोज की बात करेंगे, इसके और कैसे एडमिनिस्टर किया जाता है उस सारे की बात करेंगे। तो गाइस इसका यूज पहले तो इसके जो साल्ट है उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो इसका साल्ट की बात की जाती है, इसमें डाइक्लोफेनिक सोडियम साल्ट पाया जाता है, जो कि डायनापार और ऐसे बहुत सारे नाम वही बता रहा हूँ मैं, ब्रांड नेम चेंज हो सकते हैं लेकिन साल्ट नेम कभी भी चेंज नहीं हो सकता। तो यहाँ पर डाइक्लो सोडियम आपको साल्ट नेम से कहीं भी मिल जाएगा, जो कि पेन में बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, पेन रिलीवर बहुत ज़्यादा इंजेक्शन के रूप में इसका यूज किया जाता है। हर समय इसका पेन में कहीं भी इसकी टैबलेट्स आती है बहुत सारी, तो उनको पेन के लिए यूज किया जाता है। इंजेक्शन आते हैं जिनको emergency में यूज किया जाता है, क्योंकि इंजेक्शन पेन emergency कंडीशन होती है, उनमें जल्दी से एडमिनिस्टर करवाने की ज़रूरत होती है और उसका जो रिजल्ट है वो भी हमें जल्दी से प्राप्त करना होता है। तो इसके लिए हम डायरेक्ट ही आईवी यानी ब्लड में एडमिनिस्टर करवा देते हैं, जिससे कि बॉडी में अच्छी तरह से रिएक्शन तुरंत प्राप्त हो सके, उसका रिजल्ट तुरंत मिल सके। तो गाइस अब बात कर जाती है इसकी डोज की, तो इसमें एक एम एल में सेवेंटी फाइव एम जी जो कि डोज मिल जाती है।
अब इसकी, उसका यूज की बात देखा जाए तो बताया कि जो इंजेक्शन है emergency वो आईवी ही यूज किए जाते हैं। अब इसके यूज की बात की जाए तो यह है पेन रिलीवर, जो कि मैं बता रहा हूँ आपको कि बहुत ज़्यादा कंडीशन में यूज किया जाता है। पेन वाली कंडीशन में हर समय इसका यूज किया जाता है। कहीं भी कोई भी बॉडी में सर यानी हेडेक, कहीं भी बॉडी पेन, कोई भी जगह का पेन होता है तो उसमें सब जगह इसका यूज किया जाता है। जॉइंट पेन, जैसे कि हमारे जॉइंट में पेन होता है, जैसे कि हमारे बहुत सारे जॉइंट है बॉडी में, तो सब में जहाँ भी पेन होता है तो उसमें भी यूज किया जाता है। रूमेटॉइड अर्थराइटिस, जैसे हमारे घुटनों में इन्फेक्शन हो जाता है, जो जॉइंट का इन्फेक्शन होता है उसमें इसका यूज किया जाता है और बॉडी के ऑल पेन्स के लिए इसका यूज किया जाता है। तो अब बात करते हैं हमारे एट्थ नंबर इंजेक्शन की, वो है डाइटोर प्लस। तो गाइस अब बात की जाए इसके सल्ट की, तो इसमें टोरसीमाइड सल्ट पाया जाता है, जो कि आपको एक एम एल में टेन एम जी डोज का मिल जाता है। और इसका यूज भी I am he sorry I we ही किया जाता है, क्योंकि ये भी emergency injection और all emergency injection is I V uses. तो अब बात करते हैं इसका यूज किसमें किया जाता है। तो गाइस फर्स्ट कंडीशन बताऊं तो आपको इसका यूज किया जाता है हाइपरटेंशन में, जिसको मैं हमारा ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए, उसको नॉर्मलाइज करने के लिए, नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो हाइपरटेंशन में इसका यूज किया जाता है। अब हाइपरटेंशन में इसका यूज कैसे किया जाता है तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ऐसा हाइपरटेंशन मतलब हाइपरटेंशन मतलब ब्लड प्रेशर का बहुत ज़्यादा हाई हो जाना। तो अब बात करते हैं कि डाइटोर इंजेक्शन तो एक डाईयूरेटिक इंजेक्शन है, जो कि हमारे यूरिन को फ्लो को इंक्रीज कर देता है, यूरिन आउटपुट बढ़ा देता है। तो गाइस जैसे हमारी बॉडी में ब्लड प्रेशर हाई होगा तो ब्लड को प्रेशर मतलब ब्लड का अमाउंट बहुत ज़्यादा, कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा। तो उसको कम करने के लिए हम किडनी का फंक्शन स्पीड से कराते हैं। जैसे डायरेक्ट डाईयूरेटिक इंजेक्शन है तो डाईयूरेटिक इंजेक्शन देंगे तो किडनी जल्दी फंक्शन करेगी और ब्लड को जल्दी जल्दी फिल्टर करेगी, जिससे कि हमारा ब्लड प्रेशर है वो मेंटेन हो जाएगा थोड़ा, क्योंकि वो यूरिन के रूप में बाहर एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, तो जिससे कि ब्लड प्रेशर थोड़ा मेंटेन हो जाता है। तो इसके लिए इसका यूज हाइपरटेंशन में किया जाता है। और एक डायूरेटिक तो है ही है, जिसमें किडनी फंक्शन के लिए मतलब किडनी के फंक्शन को हाई करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और यूरिन के रिटेंशन को बढ़ाने के लिए, यूरिन अगर किसी पर्सन को यूरिन कम आ रहा है तो उसको आउटपुट को बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है। और यह प्रिवेंट करता है हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी कंडीशन को, जिसमें हमारी बॉडी में कोई हार्ट अटैक आता है तो उसमें इसका यूज किया जाता है और स्ट्रोक में भी इसका यूज किया जाता है। अब बात करते हैं हमारे एट्थ नंबर इंजेक्शन जिसका नाम है निकार्डिया। अब बात करते हैं कि गाइस इसका निकार्डिया का यूज किस में किया जाता है, तो ये वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट जो कि emergency injection है और टैबलेट भी मिलती है इसकी। तो इसकी बात की जाए तो पहले तो इसमें इसका शर्ट की बात की जाए तो यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हो निफेडिपाइन एक्सटेड रिलीजियस जो इसका साल्ट है वो पाया जाता है। तो यहाँ पर मैंने टैबलेट की फ़ोटो लगा लगा रखी है, लेकिन यहाँ पर आपको इंजेक्शन भी इसका मिल जाता है। तो वह इस बात की जाए तो इसका नाम की तो आपको नी कार्डिया वगैरह नाम से एलेक्स और बहुत सारे नाम है, नी कार्डिया एम वगैरह सारे से मिल जाता है। तो बात करें अब इसके यूज की, किसी में यूज किया जाता है तो वैसे इसका यूज किया जाता है हाइपरटेंशन में। ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है जब हमारी बॉडी में हाइपरटेंशन हो जाता है तो उसको लो करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ये भी बहुत ज़्यादा emergency injection है, क्योंकि ब्लड ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा तो हमारी वेसल से वो डैमेज होने का खतरा रहता है, तो उसको डिक्रीज करने के लिए, हमारी मिनिमाइज करने के लिए, मिनिमम मतलब नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए इसका यूज किया जाता है। हाइपरटेंशन की कंडीशन, हार्ट अटैक की कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। तो किसी पर्सन को हार्ट अटैक आ रहा है तो उसका ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है बहुत सारी कंडीशन में, तो उसका यूज किया जाता है। हार्ट अटैक को भी रोकने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। अब बात करते हैं तो इसका थर्ड यूज की, तो वो है एंजीना। जैसे हमारे चेस्ट में पेन होता है, कोई भी चेस्ट पेन होता है तो उसमें यूज किया जाता है, जिसे हम एंजीना बोलते हैं। अब बात की जाए इसके फोर्थ जो यूज है वो है स्ट्रोक। जैसे कि कोई भी बॉडी के ऑर्गन में, हार्ट के मसल्स में जो क्या ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो पा रही है, ब्लड की सप्लाई, तो उसमें भी इसका यूज किया जाता है। अब बात की जाए हमारे नेक्स्ट नाइन्थ नंबर इंजेक्शन की, तो वो है टेरेनेक्सा, जिसमें टेरेनेक्सामाइड एसिड इंजेक्ट वो क्या साल्ट पाया जाता है, जो कि टेरेनेक्सा नाम से आपको मिल जाता है। इसका यूज ओनली आईवी किया जाता है। तो ऐसा अब इसके यूजेस की बात कर ली जाए तो इसमें इसका यूज ज़्यादातर किया जाता है इंटरनल ब्लीडिंग। हमारे कोई भी बॉडी पार्ट के इंटरनल एरिया में ब्लीडिंग होती है उसका यूज किया जाता है। जैसे प्यूबिक इंटरनल प्यूबिक ब्लीडिंग होती है, तो जैसे एमसी साइकिल आती है फीमेल्स में, तो उसमें जो ब्लीडिंग होती है उस, उसमें भी बहुत ज़्यादा इसका यूज किया जाता है ट्रेनेक्सा इंजेक्शन का। और गाइस किसी पर्सन में जो क्लोट का फॉर्मेशन नहीं हो रहा तो उसमें भी इसका यूज किया जाता है। तो ये कि एक कोगुलेंट भी इंजेक्शन है जो कि क्लोट का निर्माण भी करता है, जिससे कि ब्लीडिंग को स्टॉप किया जा सके, ब्लीडिंग को रोका जा सके। और हमारी कोई भी बॉडी की इंटरनल ब्लीडिंग में इसका यूज किया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है। अब बात कर ले जाए हमारे टेंथ नंबर इंजेक्शन की, तो वो है नाइट्रोग्लिसरीन। तो गाइस ये भी बहुत ज़्यादा emergency injection है जिसका यूज किया जाता है हाइपरटेंशन में। तो गाइस आप सोच रहे होंगे कि हाइपरटेंशन को मैं इतने ज़्यादा कैसे यूज, मतलब इंजेक्शन के बारे में इतना ज़्यादा क्यों बता रहा हूँ। तो गाइस ये कंडीशन बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है हाइपरटेंशन, और ऐसे पेशेंट है हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा मिलने को देखने को मिलते हैं, तो इसके लिए हमें जानकारी होना ज़रूरी है। तो इसके लिए ही मैंने यहाँ पर जो हाइपरटेंशन के इंजेक्शन है, ऐसी कंडीशन चेस्ट पेन वगैरह की भी और हार्ट अटैक वाले ज़्यादा यूज किए हैं। तो ऐसे इसका यूज की जाए तो पहले इसके साल्ट की बात कर लिया जाए तो इसमें नाइट्रोग्लिसरीन साल्ट पाया जाता है, टैबलेट फॉर्म में भी आपको मिल जाता है, जो कि सबलिंगुअल होता है, जो कि जीभ के नीचे चूस कर लिए जाती है, इसकी टैबलेट्स आती है जो। अब इसकी बात की जाए तो हाइपरटेंशन में इसका यूज किया जाता है। जब ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उसको डिक्रीज करने के लिए, नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए इसका यूज किया जाता है। और चेस्ट पेन में भी इसका यूज किया जाता है। सबसे ज़्यादा यूज इसका चेस्ट पेन में किया जाता है। हमारी बॉडी में के चेस्ट में, मतलब हमारे हार्ट में या चेस्ट इलाके में कहीं भी पेन होता है बहुत खतरनाक वाला हार्ट में, तो उसमें इसका यूज किया जाता है। और यह डिक्रीज करता है ब्लड प्रेशर को, जैसा कि मैंने यहाँ पर बताया हाइपरटेंशन में इसका यूज किया जाता है, जिससे कि ब्लड प्रेशर को डिक्रीज किया जा सके और नॉर्मल कंडीशन में लाया जा सके। तो गाइस अब बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट इंजेक्शन इलेवेंथ नंबर, जो कि नोरेड, जो कि आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा इंजेक्शन के बारे में, जो जो भी बहुत ज़्यादा emergency में यूज किया जाता है। ये सबसे ज़्यादा life saving injection है, जो कि बिल्कुल जब पेशेंट लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में पहुंच जाता है, डेड की कंडीशन, डेथ की कंडीशन में पहुंच जाता है तो यूज किया जाता है। तो इसमें सल्ट की बात की जाए तो स्टरलाइन नॉर एड्रेनालिन कॉन्सेंट्रेट सल्ट पाया जाता है, जो कि नोरेड नाम से आपको काफ़ी फेमस इंजेक्शन है, जो नोरेड नाम से आपको कहीं भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। इसका यूज आई भी किया जाता है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा जो emergency injection है, तो emergency injection है जिसका यूज ओनली आई भी किया जाता है, जिससे जल्दी से इसका फंक्शन दिखा सकते सका सक मतलब जिससे कि ये अपना जल्दी से फंक्शन दिखा सके और अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे पेशेंट की जान बचाने में। तो ऐसे इसका यूज़ किया जाता है हाइपोटेंशन, जब ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा लो चला जाता है तो उसको ऊपर लाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए और नॉर्मल कंडीशन पर लाने के लिए इसका यूज किया जाता है। इसकी डोज पेशेंट के जो ब्लड प्रेशर है उसके आधार पर डिसाइड की जाती है कि कितने डोज का हमें देना है। तो ऐसे इसका यूज की बात कर, कर ली हमने। तो हाइपोटेंशन में एक तो जब ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा लो चला जाता है तो उसमें यूज किया जाता है कार्डियक अरेस्ट। तो जैसे गाइस जैसे हमारा हार्ट है काम करना बिल्कुल बंद कर देता है तो उसमें इसका यूज किया जाता है। तो गाइस लगभग हमने इस वीडियो में बारह से तेरह इंजेक्शन के बारे में बात की, जो कि बहुत ज़्यादा emergency में यूज किए जाते हैं, जिन्हें हमें जानना ज़रूरी है, क्रैश कार्ड में भी होना ज़रूरी है। तो आई होप वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।